हाय फ्रेंड्स, जय हिंद। इस वीडियो में हम फर्जी पॉलिटेक्निक, गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक कॉलेज के फर्जी कैंडिडेट के फर्जी सर्टिफिकेट्स आपको रिप्रेजेंट करेंगे। सबसे पहले मैं बता दूं, जो सीएमजी यूनिवर्सिटी था, सीएमजी यूनिवर्सिटी को नगर विकास आवास विभाग ने ब्लैकलिस्ट कर दिया है, अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट ने, ठीक है। सीएमजे यूनिवर्सिटी ब्लैकलिस्ट हो चुकी है। धीरे धीरे ये जो सीएमजे यूनिवर्सिटी के जो भी कैंडिडेट हैं, चाहे वो prd में हो, एलआरसी में हो, श्रम संसाधन विभाग में हो, माइनर इरिगेशन डिपार्टमेंट में हो, और अर्बन नगर विकास विभाग ने तो कर ही दिया इनको ब्लैकलिस्ट। सभी डिपार्टमेंट से सीएमजे यूनिवर्सिटी के कैंडिडेट गायब हो जाएंगे अब, ठीक है। इनका सिलेक्शन नहीं होगा, ये ब्लैकलिस्टेड हो चुकी है बिहार के काउंसलिंग प्रोसेस से। नेक्स्ट, इस वीडियो में हम बात करेंगे government polytechnic Lucknow, government polytechnic Gorakhpur और Buddha institute of technology Gorakhpur, जो कि एक प्राइवेट कॉलेज है यूपी का, जो कि डिप्लोमा सर्टिफिकेट्स देती है, यानी कि डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग में इन तीन इंस्टीट्यूट्स ने जो इनके कैंडिडेट हैं जिन्होंने फॉर्म भरा था उनके लगभग इक्यानवे परसेंट से ज़्यादा अंक आए हैं और ऐसे 45 कैंडिडेट हैं। और इनका जो जिला है सारण, सिवान और सारण, सिवान और गोपालगंज, ये तीन जिले से कैंडिडेट हैं। और ये यूपी के केवल तीन ही कॉलेज हैं, government polytechnic Lucknow, government polytechnic Gorakhpur and Buddha institute of technology. इन तीन ही कॉलेज के कैंडिडेट सेलेक्ट हुए हैं उत्तर प्रदेश के, और ये तीन ही जिले के हैं बिहार के जो बच्चे हैं वो हैं सारण, सिवान और गोपालगंज, ठीक है। और 45 से ज़्यादा ऐसे कैंडिडेट हैं जिनके इक्यानवे परसेंट से ज़्यादा हैं, और जो कल लिस्ट आई है अर्बन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के, उसमें भी ये सब कैंडिडेट सेलेक्ट है और ये पैंतालीसों फर्जी हैं, यानी कि ये 45 के 45 होने चाहिए बाहर, ठीक है। तो इस वीडियो को आपको सपोर्ट करना है जिस तरीके से आपने प्रीवियस वीडियो को सपोर्ट किया। सीएमजे यूनिवर्सिटी मेघालय बाहर हो चुका है, ठीक है। इसी तरीके से जितनी भी फर्जी यूनिवर्सिटीज़ हैं, चाहे वो बिहार की एस स्टेट बीटीई हो, वो भी के जो उसके भी जो फर्जी कैंडिडेट हैं जो कि टॉपर से ज़्यादा अंक पाए हैं, क्योंकि यहाँ पे मैं इस बात को डिस्कस इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि 2016, 17, 18, 2019 में उत्तर प्रदेश के यूपी का जो कंडक्ट करता है पॉलिटेक्निक का एग्जाम, वो बीटीयूपी कंडक्ट करता है, यानी कि board of technical education Uttar Pradesh. BTUP का पिछले चार वर्षों में जो जो टॉपर पाता है वो लगभग चौरासी से लेकर साढ़े पचासी परसेंट के बीच में है टॉपर के अंक। जो उत्तर प्रदेश का टॉपर है उसके अंक मैं बता रहा हूं आपको, चौरासी से साढ़े पचासी के बीच उत्तर प्रदेश के टॉपर का अंक है। और उत्तर प्रदेश के ही government polytechnic Lucknow, government polytechnic Gorakhpur and Buddha institute of technology, इन तीन कॉलेज के फर्जी मार्कशीट में इक्यानवे प्रतिशत से ज़्यादा अंक पाने वाले कैंडिडेट हैं पैंतालीस, यानी कि ये पैंतालीस के पैंतालीस फर्जी हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में आपसे हम डिस्कस करने वाले हैं बुद्धा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के बारे में, ठीक है। इस वीडियो को आपको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करना है। ये जो कैंडिडेट हैं, कैंडिडेट का नाम मैं बता देता हूँ, संजीत कुमार नाम है साहब का, जो कि गोपालगंज डिस्ट्रिक्ट से हैं, गोपालगंज डिस्ट्रिक्ट से हैं। बुद्धा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से इन्होंने डिप्लोमा किया था 2018 में, डिप्लोमा इन सिविल इंजीनियरिंग। इनके अंक हैं चौरानवे दशमलव एक आठ, इनके अंक हैं चौरानवे दशमलव एक आठ। इसके बाद इसके बाद एक कैंडिडेट है, उनको भी डिस्कस कर लेते हैं, वो है गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोरखपुर के, ठीक है। गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोरखपुर के 2017 में डिप्लोमा किया था, इनके अंक हैं चौरानवे दशमलव एक आठ। ये हैं सारण डिस्ट्रिक्ट से, ये हैं सारण डिस्ट्रिक्ट से। इनका नाम है सरुण कुमार, इनका नाम है सरुण कुमार, ठीक है। नेक्स्ट फिर हम डिस्कस कर लेते हैं बुद्धा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी के एक कैंडिडेट को, जिसका नाम है पूजा कुमारी। मैं लिख भी दे रहा हूँ पूजा जी का नाम। ये पूजा कुमारी जो है ना, ये फर्जी कैंडिडेट हैं, ठीक है। इन्होंने Buddha institute of technology Gorakhpur से किया है, इनके चौरानवे दशमलव जीरो नौ प्रतिशत हैं और ये पूजा कुमारी फर्जी हैं, ठीक है। और ये रहने वाली कहाँ की हैं? ये सारण जिला की रहने वाली हैं, ठीक है। नेक्स्ट है पूजा कुमारी के बाद जो नाम आता है वो है राजेश कुमार। राजेश कुमार सिवान के हैं, राजेश कुमार सिवान के हैं। इन्होंने गवर्नमेंट पॉलिटेक्निक गोरखपुर से डिप्लोमा किया है और इनके अंक है चौरानवे दशमलव जीरो चार, इनके अंक है चौरानवे दशमलव जीरो चार और ये भी इस हिसाब से इनकी भी मार्कशीट संदेह के घेरे में है। नेक्स्ट है बुद्धा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी। तो बुद्धा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो है इसमें सुन्नी, सुन्नी कुमार पटेल, सुन्नी कुमार पटेल और ये साहब हैं सिवान जिला के, सिवान जिला के हैं, ठीक है। इनका होम डिस्ट्रिक्ट सिवान है और जो इन्होंने डिप्लोमा लिया है वो बुद्धा इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी से लिया है, diploma in civil engineering Uttar Pradesh से, और इनके अंक है चौरानवे दशमलव जीरो चार परसेंट। इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, ये लोग टॉपर से ज़्यादा अंक कैसे पा गए। और ये जो लिस्ट आई है 30 अप्रैल 2020 की लिस्ट है, उनमें इनका नाम है और ये नाम भी गायब होने चाहिए, हटने चाहिए, जैसे सीएमजे यूनिवर्सिटी मेघालय में हटा था। आप लोग इस वीडियो को पुराने की तरह सपोर्ट करते रहिए। आप लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।